ओम श्री गनेश आये नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं मिथुन आशी वालू हो जाओ तैयार क्योंकि अब भगवान श्री गनेश और मालक्षिमी के अश्रवास से आपको 27, 28, 29 और 30 अपरेल के इन 4 दिनों में बहुत बड़ी खुसकबरी मिलने वाली हैं जा दोस्तो बगवान श्री गनेश और मालक्षिमी के अश्रवास से इन 4 दिनों का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला हैं जा दोस्तो इन 4 दिनों में आपको बगवान श्री गनेश और मालक्षिमी के अश्रवास से अन अवश्य बने रहें और अंत तक इसे वीडियो को आप पूरा देखें बिलकुल भी इसे वीडियो को आप मिस ना करें तोकि यह वीडियो आपके लिए बहुती महत पपोने रहने वाली हैं दोस्तों वीडियो को आगे शुरू करें सबसे पहला आपसे रिक्वेस्ट करते हैं इसे वीडियो को एक लाइक जरू करें कमेंट्स बोक्स में जै श्री गनेश जै मालक्षमी जरू लिखें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरू दबाएं चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसे रहेंगे आपके लिए भगवान श्री गनेश और मालक्षमी के असिरवास से 27 अपरेल से 30 अपरेल याने की चार महत्पपोन दिन दोस्तों आपके लिए भगवान श्री गनेश और मालक्षमी के असिरवास से ये दिन बहुती अच्छे दिन रहने वाले हैं इन दिनों नौकरी शिक्षा और व्यपार के छित्र में आप नए कीर्तिमान इस्थापित करने में काम्याब होंगे आपके जीवन में आने वाली सभी दुख परेसानियां दूर हो जाएंगी जीवन में आपको इन दिनों कई बड़े चमतकार देखने को मिलेंगे अपने जीवन में आपने कभी सोचा भी नह होगा उतना आपको इन दिनों सुख मिलेगा समय समय पर होने वाले परिवर्तन आपके लिए बेहद खास रहेंगे दोस्तों आप लोगों को किसमत का इन दिनों पूरा साथ मिलने वाला है वैपार में तेजी आएगी आपको नोकरी के नए ओफर इन दिनों मिल सकते हैं आपको कारोबार में अचानक से धनलाब हो सकता है आपके जीवन में आपको चारो और से खुसियां खुसियां इन दिनों प्राप्त होंगी अचानक इन दिनों कुछ बड़े रुके हुए कार रहे बहुती आसानी से और समय पर आपको खत्म होते हुए देखने को मिल सकते ह भग गये और किसमत दोनों का आपको इन दिनों साथ मिलने वाला है आप कोई नया व्यवशाय भी इन दिनों सुरू कर सकते हैं इससे आपकी आर्थिक इस्तिति में बदलाब आएगा बुद्धी कौसल से किया गया कार रहे इन दिनों संपन होगा परिवार की और अधिक ध्यान देने की इन दिनों आपको जरूर्थ है छोटी छोटी बातों को लेकर अधिक चिंता मगन आप ना रहे आपका रिस्ता किसी खूबसूरत लव इस्टोरी से कम नहीं होगा घर परिवार में आपका मान सम्मान बढ़ेगा घर के बड़े बुजर्गों का आपको साथ मिल सकता है सरजनात्मक कारों पर इन दिनों आप धन लगा सकते हैं किसी वाद विवाद के कारण अधिक धन खर्च करने से आपको बचना भी होगा लव लाइफ में आने वाली सभी परिसानिया इन दिनों दूर होने वाली हैं इस समय आप अपने कारोबार में कुछ नया बदला भी कर सकते हैं जो आपके लिए काफी फायदेबंद भी रहेगा नौकरी कर रहे लोगों को उच्छ पद की इन दिनों प्राप्ति हो सकती हैं परिवार में शुक्षान्ती का माहुल बना हुआ रहेगा किसी खास काम के पूर्ण हो जाने की इन दिनों आपको खुसिया मिलेंगी इन दिनों आप आत्म विश्वास से परीपून रहेंगे सरकार से आपको धनलाब होने के योग बन रहे हैं समाज में आपका रुतवा कायम रहेगा करियर छितर में भी आपको लाब मिलेंगे निवेस के मामलों में आपको कोई नई सला मिलेगी वैपार को आगे बढ़ाने के कुछ नहीं मुखे आपको इन दिनों मिल सकते हैं आप लोगों के पास अचानक से इन दिनों धन आने की पूरी संभवना है या फिर आप ये समझें कि आपका अब सुब समय सुरू हो चुका है सिक्षा के छित्र से जुड़े हुए जातकों के लिए भी सफलता के इन दिनों मार्ग खुलेंगे वहवाईक जीवन में भी खुसी के पल आपको इन दिनों प्राप्त होंगे अचानक धन प्राप्ति के भी योग बन रहे हैं आपको कारोबार के सिलसिले से भी किसी यात्रा पर भी जाना पड़ सकता है जो आपके लिए अवस्य ही लाबकारी व्यक्तियों की साहता से आप अपनी इस्तिती में सुदार कर सकते हैं आप लोग अपने पुराने नुकसान की भी भरपाई करने में इन दिनों सफल होंगे संबंद बनानी के लिए भी यह समय आपके लिए काफी मधुर है परिवार के लोगों के साथ आपका अच्छा समय व्यतीत होगा माता से प्यार और आपको सहयोग मिल सकता है आपका निजी जीवन खुसाल बना रहेगा हर छित्र में आपको इन दिनों भग्या का पूरा सहयोग मिलेगा आपकी बिगड़ी हुई किस्मत अचानक चमक उठेगी वैपारी वर्ग के लोगों की योजनाएं सफल होंगी अभी घरेलू मामले आपके दिमाग में हो सकते हैं और भाई या माता पिता का भी स्वास्त आपको परिशान कर सकता है सामाजिक उत्सबों का आप आनंद लेने के लिए समय निकालें धन का आप सद्यूपयों करें और फिजूली खर्च से भी बचें इस छण का आकरशन आपको दूसरों की सेवा करने के लिए प्रेदित करेगा अपने प्रियासों के कारण आप आकरशन का भी केंदर इन दिनों बने रहेंगे लव मीटर के अनुसार आपको इन दिनों अपना सच्चा प्यार मिलने की पूरी संभावन नजर आ रही है जितना आप दूसरों की भलाई के लिए कार्रे करेंगे अपने जीवन में उतनी ही तेजी से आप प्रगर्दी करते हुए आगे बढ़ेंगे अगर आप किसी को पसंद करते हैं और उसे प्रपोज करना चाते हैं तो आपके लिए यह समय बहुती अच्छा रहेगा परिवारिक विवाद और लड़ाई जगडे से आप खास तोर पर इन दिनों दूर रहें पार्टी वेब पिकनिक का भी आप इन दिनों कारेकरम बना सकते हैं दोस्तों इन दिनों अचानक लाब के संकेत भी आप लोगों के लिए बन रहे हैं अपने दिल की बात दिल में दबा कर ना रखें राजनेतिक छेतर से जड़े लोगों को कोई बड़ा लाब इन दिनों हो सकता है अपने खान पान पर आपको नियंतन रखने की भी आवशकता होगी लंबे समय से चली आ रही अपनी बीमारी का भी इलाज अपनी मुस्कान से करें क्योंकि यह सभी परेसानियों की सबसे कार अगर दवा है दोस्तो इन दिनों अपने परेवारिक सुकों का आप आनंद उठाएं और परिवार में भी कोई सुब कार्रे संपन होने की इन दिनों संभावना बन सकती है नए महमानों का आगमन होगा जिससे परिवारिक जीवन में वेस्तता बनी रहेगी कारे छेतर में आपकी इस्तिती काफी अच्छी रहेगी और आपके कार्रों को भी सरहाना प्राप्थ होगी दोस्तो इस समय आपको अपने केरियर में आगे बढ़ने के लिए बहुत सारे अवसर प्राप्थ होंगे अपने पेसे और अपने केरियर को बहतर बनाने के लिए उनका आप पू कि यह कब आपके हातों से फिसल जाएं जियां दोस्तों कहना गलत नहीं होगा आपके जीवन के सारे दुख इन दिनों खत्म होंगे आप अपने कामों और कारोबार में तेजी से सपलता की ओर अगरसर होंगे आपको स्वास्त संबंदित समस्याई भी खत्म होंगी नियंतन व्रद्धी होगी जियां दोस्तों कहना गलत नहीं होगा इन दिनों आपको भहुत बड़ी खुसकबरियां अवस्य ही प्राप्त होंगी और आप इन दिनों अपनी सफलताओं के जंडे गार देंगे जिससे आपका मन भहुती प्रसन रहेगा